नमस्कार दोस्तों, Sharma ji Ki rasoi में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज मैं आपके लिए बहुत ही खास वीडियो लेकर आई हूँ। ये हमने घी बनाया है देसी, सिर्फ 3 मिनट के अंदर अंदर हम मलाई से घी निकाल लेंगे, मक्खन निकाल लेंगे और बहुत बिना मशीन के, बिना समय लगाए। पर मैं आज आपको मशीन से बनाने का बेनिफिट भी और जो हाथ से बनाते हैं उसका भी, सभी दोनों के रीज़न बताने वाली हूँ। और घी बहुत बढ़िया बना है, बिल्कुल बर्तन भी जलने वाला नहीं है हमारा आज, इस बात का ध्यान रखिए आप। और इतना अच्छा घी बनाया हमारा कि आप सोच भी नहीं सकते। कलर थोड़ा येलो है, कभी-कभी चारा अलग खिलाते हैं तो इसके लिए थोड़ा घी दूध का कलर बदल जाता है, तो मलाई का कलर बदलने की वजह से घी का भी कलर थोड़ा चेंज होते रहता है। तो देखिए कितना बिल्कुल ट्रांसपेरेंट घी बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। देखिए ये मैंने मलाई है, ये छः घंटे मैंने इसका छः घंटे पहले मैंने इसे फ्रिज के अंदर से बाहर निकाल कर रख दिया था। एक यह तरीका होता है। और देखिए पतीले को हमने गीला कर लिया है। सबसे पहले ध्यान रखना चाहिए कि पतीला गीला हो। और अब हम इस बर्तन के अंदर से मलाई पूरी इसके अंदर डाल देंगे। छः घंटे मलाई बाहर होने के कारण मलाई का टेम्परेचर बिल्कुल नॉर्मल हो गया है। नॉर्मल टेम्परेचर होगा तभी हमारा मक्खन तुरंत 2 मिनट में ही निकल जाने वाला है। ठंडा अगर हमारी मलाई होगी तो उतना जल्दी हमारा मक्खन नहीं निकलेगा। एक ये रीज़न होता है हाथ से बनाना बनाना और मशीन से बनाए अगर आप, तो ठंडा होना ज़रूरी होता है। मशीन की स्पीड काफ़ी होती है। बर्तन को थोड़ा सा पानी डालकर, नॉर्मल पानी डालकर अच्छे से साफ कर कर हम इसके अंदर डाल देंगे पानी। बर्तन को अच्छे से साफ कर ले, काफ़ी घी लगा हुआ होता है इसके अंदर। तो अब देखिए ये जो चम्मच है इसे भी हमने साफ कर लिया है। और अब हम मथनी से इसे थोड़ा मथ लेंगे, तुरंत घी निकल जाता है, कोई ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। पानी इसके अंदर बिल्कुल भी ज़्यादा ना डालें, मथनी को भी गीला कर ले। मथनी को गीला करने से इसको ज़्यादा मक्खन नहीं चिपकेगा। देखिए बस ज़रा सा मिक्स करें। पानी अगर ज़्यादा डालेंगे आप तो आपके हाथों को ज़्यादा ताकत लगने वाली है, प्रेशर लगने वाला है, तो पानी बिल्कुल भी ना डालें, थोड़ा सा ही डाला है हमने बस। अब हम इसी तरह से चलाएंगे इसे और 1 मिनट में तुरंत हमारा मक्खन बनकर तैयार हो जाएगा। देखिए आप, अभी बिल्कुल भी वीडियो को स्किप नहीं किया है मैंने। तुरंत जिस तरह जब मैंने मथनी इसके अंदर डाली तब से लगातार वीडियो चालू है मेरा। ये देखिए कितनी जल्दी मक्खन आ गया है ऊपर, देखिए, और मथनी को भी ज़्यादा चिपकेगा नहीं। इस तरह से मक्खन बनाया जाता है मलाई से तुरंत। अगर आपको तुरंत बनाना चाहते हैं, पर ध्यान रखें 10-11 घंटे के लिए, 8 घंटे के लिए, गर्मी के दिन हो तो सिर्फ 3-4 घंटे ही बाहर रखें मलाई, वरना आपकी मलाई में स्मेल आ जाएगी। तो एक ये प्रॉब्लम होता है, कभी-कभी हम बाहर निकाल कर रखते हैं और हमारा जल्दी बनाना ना हुआ, मक्खन निकालना ना हुआ तो थोड़ी स्मेल आ जाएगी, फिर घी में भी स्मेल आ जाएगी। देख अब हाथ बिल्कुल साफ होने चाहिए।
हाथ जितने साफ होंगे उतना मक्खन हमारे हाथों को चिपकेगा नहीं। ये मैंने बर्तन में ठंडा पानी लिया है, बिल्कुल फ्रिज वाला पानी है ये। अब मैं हाथों को भी इस पानी के अंदर ही डुबा दूंगी ताकि हमारे हाथ अच्छे से गीले हो जाए, थोड़े ठंडे भी हो जाए। अगर हाथ हमारे ठंडे हो गए, गीले हो गए तो हमारे हाथों को मक्खन बिल्कुल नहीं चिपकेगा। देखिए मथनी को भी बिल्कुल मक्खन नहीं चिपका है, ज़रा सा चिपका है बस। ये सिर्फ गीला करने की वजह से। छोटे छोटे सभी टिप्स है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो ज़रूर ज़रूर मेरे वीडियो को शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को शेयर करें, कमेंट करें और मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं कि कैसा लगा है आपको मेरा वीडियो। मथनी से हम जल्दी बना सकते हैं मक्खन, पर उसके लिए हमें बाहर निकाल कर रखना बहुत ज़रूरी होता है। अब एक बात का ध्यान रखा जाए, इसके अंदर काफ़ी मात्रा में जो गाढ़ा नीचे की छाछ है, गाढ़ी है, क्योंकि हमने पानी ज़्यादा डाला नहीं है तो मक्खन के अंदर काफ़ी मात्रा में होती है। तो मक्खन को अच्छे से दो पानी डालकर अच्छे से धो ले और अंदर की गाढ़ी छाछ निकाल ले। और जब हम मशीन से छाछ बनाते हैं, वह भी वीडियो है मेरा, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगी। मुझे उस स्टाइल से बनाना ज़्यादा बेनिफिट लगता है, क्योंकि हम जब इस स्टाइल से बनाते हैं तो इसमें स्मेल आने का डर होता है, जो कि हमारा पूरे घी में थोड़ी स्मेल आ जाएगी। और इसका एक ये भी प्रॉब्लम होता है कि हम निकाल कर रख दें, हमारा बनाना नहीं हुआ तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, फिर से फ्रिज में रखो, फ्रिज से बाहर रखो। और मशीन से बनाने से थोड़ा सा गुनगुना पानी डालना चाहिए, स्पीड से घूमता है और तुरंत मक्खन निकलता है। और उस मक्खन के अंदर ज़्यादा ये दूध वाला हिस्सा भी बिल्कुल नहीं होता है, क्योंकि मलाई ये जब हम बाहर निकाल कर रखते हैं तो इसके अंदर थोड़ा दही जमने लगता है, तो वह काफ़ी मात्रा में इस मक्खन के अंदर जमा हो जाता है। तो जो हम घी तपाएंगे, जब नीचे का जो वेस्ट निकलेगा वह इसके अंदर ज़्यादा निकलता है, और जब हम मशीन से छाछ बनाते हैं उसके अंदर बहुत कम निकलता है। पर मिक्सर के अंदर बनाना थोड़ा मुश्किल होता है, वो पॉट को साफ़ करना, पर हैंड मिक्सी से बहुत ईजी है छाछ बनाना ये, और बहुत अच्छा मक्खन निकलता है हैंड मिक्सी से जब बनाते हैं। थोड़ा सा उंगली को टेढ़ा करके पतीले को साफ कर लेंगे, नीचे भी अगर होगा हमारा घी लगा हुआ तो निकाल लेंगे। देखिए अब ये पानी में अच्छे से हम इस मक्खन को धो लेंगे और पूरा जो भी दूध छाछ इसके अंदर है सब निकाल लेंगे हम। फिर भी इसके अंदर मात्रा में नीचे काफ़ी ज़्यादा वेस्ट निकलता है, तो मुझे मशीन से बनाना यही तरीका ज़्यादा अच्छा लगता है। पर अगर आप लाइट ना हो, आपकी मशीन ख़राब हो, बिना मशीन का बनाना चाहते हो तो आप इस तरह से भी बना सकते हैं। देखिए हाथ साफ थे इसके लिए हाथों को बिल्कुल चिपका नहीं है मक्खन हमारा। अब इस तरह से पूरा पानी ये निकाल लेंगे हम और मक्खन को गर्म करेंगे। अब एक ख़ास टिप्स लेकर आई हूँ मैं आप सबके लिए, तो उससे आपका घी बहुत जल्दी गर्म हो जाएगा और बिल्कुल ज़्यादा वेस्ट निकलेगा, जलेगा नहीं हमारा घी, बर्तन भी नहीं जलेगा हमारा।
और देखिए गैस का फ्लेम फुल है हमारा। अभी घी को हम मेल्ट होने देंगे, मक्खन को। अक्सर मक्खन अच्छा निकलता है। देखिए घी भी काफ़ी मात्रा में 1 किलो के करीब करीब घी होगा ये हमारा ये। और देखिए अब ये इसको उबाल आ चुका है। गैस का फ्लेम धीमा कर देंगे, उफान आने का डर रहेगा, इसके लिए गैस का फ्लेम का ध्यान रखिए आप। अब हम इसके अंदर डालेंगे, जैसे ही हमारा मक्खन मेल्ट होता है, देखिए 2 चुटकी हमने नींबू के फूल डाले हैं इसके अंदर। नींबू के फूल डालने से इसके अंदर की जो छाछ है, घी दूध है, ये बहुत जल्दी फट जाएगा। ये फटने की वजह से घी हमारा बहुत जल्दी गर्म हो जाएगा और नीचे बिल्कुल चिपकेगा भी नहीं। और हमें इसे थोड़ा चलाते रहिए आप, ताकि ये नीचे चिपके नहीं। चिपक जाएगा, जल जाएगा तो स्मेल हो जाएगी घी के अंदर, तो ज़्यादा स्मेल वाला घी बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। इसके लिए इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। इन दिनों में अक्सर गाय को, भैंस को गन्ने का चारा खिलाया जाता है, उसकी वजह से थोड़ा सा कलर येलो आता है घी का हमारे, वरना बिल्कुल वाइट कलर का भी घी बनता है। तो ये कलर जो है ये गाय को चारा, भैंस को चारा जो खिलाते हैं उसकी वजह से होता है। तो देखिए इसके अंदर का ये जो छाछ है पूरी फट गई है, जल्दी फट गई है और घी हमारा तपने लगा है। और यह घी जब तक ट्रांसपेरेंट नहीं दिखता तब तक हमें इसे तपाना है। घी गैस के ऊपर रखे रख कर दूसरा कोई भी काम ना करे, वरना घी बहुत जल्दी जल जाता है। तो ध्यान से बनाना होगा हमें घी। कैसा लगा है आपको मेरा वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताना। आपको कौन सा तरीका पसंद है। बिल्कुल क्विक 2 मिनट में घी से मक्खन, मलाई से मक्खन निकल जाता है। देखिए थोड़ा अभी ट्रांसपेरेंट कम दिख रहा है हमारा घी, तो थोड़ा सा और उबलने देंगे और फिर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे हम। हल्का सा बस सिर्फ 1 मिनट के लिए और उबाल आने देंगे हम इस घी को। और बहुत बढ़िया देखिए ट्रांसपेरेंट बिल्कुल घी बनकर तैयार हो गया है हमारा। और घी काफ़ी मात्रा में बना है, इसे छान लेंगे अच्छे से। देखिए कितना बेहतर घी बना है और घर के बने हुए घी की खुशबू भी बहुत ज़्यादा अच्छी आती है, क्योंकि बाहर के घी में बहुत स्मेल आती है। और घर पर हम बहुत ध्यान से बनाते हैं। मलाई का बर्तन फ्रिज के अंदर ऊपर ही रखें, ऊपर के खन में ही रखें, ताकि कोई भी सामग्री और मलाई के अंदर गिर ना जाए। और ढककर रखें, बने जहाँ तक ढककर ही रखें, ताकि कोई स्मेल भी ना हो। देखिए थोड़ा सा ठंडा होने देंगे हम और इसे छान लेंगे। बिल्कुल ट्रांसपेरेंट घी बनकर तैयार हो गया है। 10-15 मिनट घी गर्म होने को लगते हैं और सिर्फ 3 मिनट हमें मलाई से मक्खन निकालने को लगे हैं। तो 15 मिनट में ही हमारा पूरा काम फिनिश हो जाता है। कैसा लगा आपको मेरा वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताना। घी को छानने के लिए हम हमेशा इस तरह की स्टील वाली छलनी का ही प्रयोग करें, ताकि जले नहीं। थोड़ा भी घी गर्म होगा तो प्लास्टिक की छलनी जल जाएगी, तो इसके लिए ध्यान रखिए आप स्टील की छलनी का ही प्रयोग करें।
देखिए कितना ट्रांसपेरेंट घी बनकर तैयार हो गया है। कैसा लगा है आपको मेरा वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर जरूर बताना। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलती रहे। और इसी तरह से लेटेस्ट वीडियो लेकर आऊँगी मैं आप सभी के लिए। देखिए बचा हुआ भी घी हम छान लेंगे और थोड़ा घी बच गया हमारा तो कटोरी में बाउल में छान लेंगे हम। काफ़ी मात्रा में एक किलो के करीब करीब घी निकला है ये हमारा। मैं महीने में तीन बार चार बार इतना घी बनाती हूँ। और देखिए जब देखिए पतीला भी बिल्कुल जला नहीं है और जब हम मशीन से बनाते हैं तो इससे भी कम जो ये ऊपर छलनी में वेस्ट निकला है इससे आधा ही निकलता है। तो ये भी एक बेनिफिट है मशीन से बनाने का। और झटपट बनाना चाहते हैं हाथ से भी बना सकते हैं, मशीन से बना सकते हैं, आपको जैसा पसंद हो आप उस तरह से छाछ बना सकते हैं। पर मक्खन के अंदर एक चुटकी नींबू के फूल जरूर डालिए, उससे बहुत जल्दी फटकर ये बिल्कुल बढ़िया जल्दी घी बनकर तैयार होगा। देखिए पतीला बिल्कुल जला नहीं है, साइड से हल्का सा जला है, बाकी कोई जला नहीं है इसके अंदर। बहुत बढ़िया घी।